हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको साथ फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर। और आज का टॉपिक है 6 most dangerous cities in the world to travel. आज के छठे नंबर पर है क्रासिस वेनेजुएला। क्रासिस जो कि वेनेजुएला की कैपिटल सिटी है। ये जगह वैसे तो वेनेजुएला की प्रमुख शहरों में से एक है, पर फिर भी इस जगह पे आज की डेट में बहुत सारे क्राइम होते हैं, जैसे कि ड्रग्स गैंग, चोरी चकारी और बहुत सारे जुर्म। जैसे जुर्म की वजह से किसी भी टूरिस्ट के लिए ये जगह घूमने की नहीं है। इसके अलावा वेनेजुएला के अन्य शहर छोटे मोटे क्राइम के लिए जाने जाते हैं। और हमारे पाँचवें नंबर पर हैं सेसाइडेड ज्यूरी मैक्सिको। जैसे कि सब लोग जानते हैं, मैक्सिको शहर ड्रग्स ट्रैफिकर की वजह से जाना जाता है और सेसाइडेड ज्यूरेज नाम की शहर अपने वायलेंस की वजह से जाना जाता है। वहाँ के पुलिस भी अक्सर पैसे खिलाकर ड्रग्स जैसे संगीन मामलों को रफा दफा करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से ड्रग्स गैंग्स को सज़ा नहीं होती। और हमारे चौथे नंबर पर है town South Africa, Cape Town South Africa. दोस्तों, ये जगह अपनी गरीबी और सामाजिक तौर पर अस्त व्यस्त होने के कारण एक क्राइम सिटी के रूप में परिवर्तित हो चुकी है। इसके बावजूद कई टूरिस्ट इस जगह की नेचुरल ब्यूटी और बहुत ही खास नेचर प्रिजर्व्स की वजह से यहाँ पर घूमने आते हैं। केप टाउन ऐसे टूरिस्ट के लिए एक खतरनाक जगह साबित हो सकती है। अगर आपको केप टाउन में घूमना है तो केप टाउन की कुछ खतरनाक जगहों को अवॉइड कीजिएगा और रात्रि के समय कभी भी अकेले घूमने मत जाएं। धन्यवाद। और आज के तीसरे नंबर पर हैं Rio de Janeiro, Brazil. Brazil के कई शहर अपने हाई क्राइम की रेट की वजह से बदनाम है और रियो जेनेरियो उनमें बदनाम है, परंतु फिर भी रियो आज की डेट में फेवरेट बना हुआ है।
ये जगह सदियों पहले अपने हाई क्राइम रेट की वजह से खतरनाक माना जाता है, परंतु आज की डेट में क्राइम रेट को कम होने की वजह से पहले की बजाय थोड़ा सेफ है। फिर भी स्ट्रीट क्राइम बहुत ही कम है। यहाँ पर सैलानी यहाँ के मशहूर रिजॉर्ट्स और बीचेस का लुत्फ़ उठा सकते हैं, परंतु फिर भी क्राइम सिटी होने के से सब सैलानियों यही कसम अलर्ट रहें, सावधान रहें। और हमारे सेकंड नंबर पर हैं ग्वाटेमाला सिटीज़, ग्वाटेमाला जो कि सेंट्रल अमेरिका नेशनल कैवर्न्स नाम की जगह है पर स्थित है। सैलानी के लिए खास है, बट ये ऐसा राष्ट्र है जो कि अपने ड्रग्स वायलेंस की बदनाम है। ये जगह बहुत ही हाई मर्डर रेट और सामान्य क्राइम जैसे स्ट्रीट रॉबरीज, बस होल्डअप्स और कार जैकिंग की वजह से अनसेफ है। इसलिए अगर आप कभी भी इस जगह पर घूमने जाएं तो इसके सेफर रीजन्स के अंदर ही घूमिएगा और ग्वाटेमाला सिटी को अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। और हमारे आज आखिरी नंबर पर हैं अकापुल्को, मैक्सिको। ये जगह फ़िलहाल में ही एक बहुत ही सेफ और लग्जरीज रिजॉर्ट एरिया में से एक माना जाता है। ये जगह अभी भी टूरिस्ट के लिए फेमस है, पर आज भी ये जगह ड्रग्स वायलेंस की वजह से बदनाम है। फिलहाल आंकड़ों से पता चला है कि यह दुनिया का सबसे हाईएस्ट मर्डर रेट्स वाला शहर बन चुका है। इसलिए टूरिस्ट को इसके रिजॉर्ट्स प्रॉपर्टीज़ के अंदर ही रहने को चाहिए और इसे अवॉइड किया जाता चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर क्राइम इसके आसपास की जगहों पर होते हैं। धन्यवाद, आज के लिए बस इतना ही। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए, हम आपको ऐसी वीडियोस और ला के देंगे। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।